जब भी हम होटल्स की बात करते हैं तो एक बड़ा नाम सामने आता है और यह जो बड़ा नाम सामने आता है यह लगजिरी होटल चेन का नाम सामने आता है होटल चेन का नाम है लीला पैलेसेज आपको बता दे की लीला पैलेसेज जो है वो होटल एंड रिजॉर्ट में अपन Initial Public Offering यानि IPO लाने की तैयारी कर रही है IPO के लिए company जल्द ही सेवी के पास यानि Security and Exchange Board of India के पास एक draft paper यानि draft red hearing prospectus file कर सकती है media reports के according अगर हम बात करें तो company का जो IPO है उस IPO की through company market से लगबाग 5000 करोड रुपे का fund raise करने का plan कर रही है और देश में इस size का जो hotel sector में अब तक का IPO की अगर हम बात करें तो यह अब तक का सबसे बड़ा IPO रहने बाला है आपको बता दे कि लीला पैलेसेज को साल 1986 में CP क्रिशन नायन ने सुरू किया था present में इसकी जो ownership right है वो Brookfield Assets and Management के पास है रिपोर्ट के according अगर हम बात करें तो hospitality sector का एक mega issue है सेभी के पास company जल्द ही अपने draft rate hearing prospectus यानि के draft paper जो है वो file कर सकती है और अगर इस IPO की और detail में जाए तो आपको बता दे कि IPO में 3000 करोड रुपे का जो fund है वो fresh issue के जरीए raise किया जा सकता है और इसके इलाबा जो 2000 करोड रुपे का fund रहेगा वो OFS यानि offer for sale के थू रहेगा जो 3000 करोड रुपे का fund है इसका जो use है वो growth capital के लिए किया जाएगा जबकि बाकी का जो 2000 करोड रुपे का fund है इसके तहर जो promoter group field है वो अपनी हिस्चेदारी कम करना चाहती है overall आपको बता दे कि इसमें Kotec Mahindra Capital, JM Financial, Bofa Security, Morgan Stanley, JP Morgan, Axis Capital, City, ICICI Securities, IIFL Capital, Motilal Oswal और SBI Caps, सहित 11 investment bank, Lila Palaces के IPO के लिए book running lead manager रहेंगे